C I E T N C E R T द्वारा प्रस्तुत है कक्षा चार की ध्वनि पुस्तक गणित का जादू। दसवां पाठ, पैटर्न, पृष्ठ 107 टीनू ने इस Block की मदद से एक साड़ी बनाई है। यहाँ पर एक साड़ी का चित्र है, जिस पर एक Block की मदद से डिज़ाइन बना हुआ है। फिर उसने ये चादर भी इसी Block से बनाई। यहाँ पर एक चादर का चित्र है, जिस पर Block से बने हुए डिज़ाइन हैं। पृष्ठ 108 उसने इस Block की मदद से यह दुपट्टा भी बनाया। यहाँ पर एक दुपट्टे का चित्र है, जिस पर Block की मदद से विभिन्न डिज़ाइन बने हैं। क्या तुमने देखा कि टीनू ने एक ही Block के प्रयोग से अलग-अलग पैटर्न कैसे बनाए? अब तुम भी इस Block की मदद से तीन अलग-अलग पैटर्न बनाओ। पैटर्न एक, पैटर्न दो और पैटर्न तीन। यहाँ पर तीन आयताकार चित्र दिए गए हैं। प्रत्येक चित्र को चौदह Barabar भागों में बांटा गया है। अब तुम इस Block की मदद से यहाँ पर अलग-अलग पैटर्न बनाओ। पृष्ठ 109 यामिनी ने अपने ब्लॉकों से अलग-अलग पैटर्न बनाए। क्या तुम इन पैटर्नों को आगे बढ़ाने में उसकी मदद कर सकते हो? यहाँ पर तीन पैटर्नों के चित्र हैं। पहले चित्र में पत्तियाँ दिखाई गई हैं। इसके पहले भाग में एक पत्ती, दूसरे भाग में दो पत्तियाँ, तीसरे में तीन पत्तियाँ, चौथे भाग में चार पत्तियाँ और पाँचवें भाग में फिर एक पत्ती दिखाई गई है। अब तुम इसी पैटर्न को ध्यान में रखते हुए खाली स्थान भरो। दूसरे चित्र में तीरों के निशान हैं। पहले भाग में दो तीरों के निशान ऊपर की तरफ़, दूसरे में दो तीरों के निशान नीचे की तरफ़, तीसरे भाग में तीन तीरों के निशान ऊपर की तरफ़ और चौथे भाग में तीन तीरों के निशान नीचे की तरफ़ हैं। अब तुम खाली स्थानों में इस पैटर्न को आगे बढ़ाओ। तीसरे चित्र में गोले बनाए गए हैं। यहाँ पर तीन गोले दर्शाए गए हैं। प्रत्येक गोले को चार Barabar भागों में बांटा गया है। हर गोले का एक भाग रंगा हुआ दिखाया गया है। पहले गोले के चार भागों में से दाहिनी ओर का ऊपर का भाग रंगा हुआ है। दूसरे गोले में दाहिनी तरफ़ का नीचे का भाग रंगा हुआ है और तीसरे गोले में बाईं तरफ़ के नीचे का भाग रंगा हुआ है। अब तुम इन खाली स्थानों में इस पैटर्न को आगे बढ़ाओ।
हम संख्याओं और अक्षरों से भी पैटर्न बना सकते हैं। नीचे कुछ उदाहरण दिए गए हैं, उनको देखो और आगे बढ़ाओ। यहां पर चार चित्र दिए गए हैं। पहले चित्र में अंग्रेजी वर्णमाला के अक्षर लिखे हैं। पहले चित्र के छह भाग हैं। इसके पहले भाग में ए, बी, सी, दूसरे में डी, ई, एफ और तीसरे भाग में जी, एच, आई लिखा है। अब तुम इस पैटर्न को आगे बढ़ाओ। दूसरे चित्र में कुछ संख्याएं और अंग्रेजी के अक्षर लिखे हैं जो इस प्रकार हैं। पहले खाने में 28 जेड, दूसरे खाने में 27 वाई और तीसरे खाने में 26 एक्स लिखा है। अब तुम बचे हुए खानों में इसी पैटर्न को आगे बढ़ाओ। तीसरे चित्र में कुछ संख्याएं लिखी हैं जो इस प्रकार हैं। पहली संख्या आठ सौ चौसठ, दूसरी संख्या सात सौ चौसठ, तीसरी संख्या छह सौ चौसठ। अब तुम बाकी बचे हुए स्थानों में इसी पैटर्न को आगे बढ़ाओ। चौथे और अंतिम चित्र में भी कुछ संख्याएं लिखी हैं जो इस तरह हैं। पहले भाग में 9, दूसरे भाग में 109 और तीसरे भाग में 209 लिखा है। अब तुम इसी पैटर्न को ध्यान में रखते हुए इन संख्याओं को आगे बढ़ाओ। संख्याओं का प्रयोग करते हुए अपने पैटर्न खुद बनाओ। यहां पर दो चित्र दिए गए हैं। पहले चित्र में छह आयत एक के साथ एक जुड़े हुए दिखाए गए हैं। पहला आयत नीचे से चौड़ा, दूसरा ऊपर से चौड़ा, तीसरा नीचे से चौड़ा, चौथा ऊपर से, पांचवां नीचे से और छठा ऊपर से चौड़ा दिखाया गया है। और दूसरे चित्र में आधे गोले दिखाए गए हैं। पहला आधा गोला ऊपर से सपाट, नीचे से गोलाई, दूसरा गोला ऊपर से गोलाई, नीचे से सपाट, तीसरा गोला ऊपर से फिर सपाट, नीचे से गोलाई, चौथा गोला नीचे से सपाट, ऊपर से गोलाई, पांचवां गोला ऊपर से सपाट, नीचे से गोलाई और छठा गोला ऊपर से गोलाई और नीचे से सपाट दिखाया गया है। पृष्ठ 110। अब बिना संख्याओं का पैटर्न बनाओ। यहां पर एक चित्र है जिसके छह Barabar भाग दिखाए गए हैं। कोई संख्या दोबारा न आए। दिए गए संख्या चार्ट को देखो, क्या तुम्हें कोई पैटर्न नजर आया?
यहां पर एक वर्ग का चित्र है जिसके नौ Barabar भाग हैं और जिसमें एक, दो और तीन Sankhya लिखी हुई है, जो इस प्रकार हैं। सबसे ऊपर वाली लाइन बाएं से दाएं तरफ एक, दो, तीन, उसके नीचे तीन, एक, दो और सबसे नीचे दो, तीन, एक। इन संख्याओं में एक को नीले रंग से, दो को पीले रंग से और तीन को गुलाबी रंग से रंगा गया है और साथ ही दो बच्चों के चित्र भी हैं। लड़की कहती है, किसी भी लाइन में कोई भी अंक दोहराया नहीं गया है। इसी तरह तुम भी ए बी सी को दिए गए बॉक्स में लिखो, कोई भी अक्षर दोहराया ना जाए। यहां पर एक वर्ग बना है, उसके नौ भाग हैं। अब तुम इन भागों को ए, बी और सी अक्षर से भरो। ध्यान रहे कि कोई भी अक्षर दोहराया ना जाए। शिक्षकों के लिए निर्देश। यहां पर पंक्ति और स्तंभ शब्दों का प्रयोग नहीं किया गया है, पर लाइन शब्द का इस्तेमाल करते हुए अध्यापक पंक्ति और स्तंभ की धारणा पर बच्चों के साथ चर्चा कर सकते हैं। पृष्ठ 111। जादुई पैटर्न। एक से सात तक की संख्याओं के इस पैटर्न को देखो। हर एक लाइन में संख्याओं का जोड़ 12 है। यहां पर सात सितारों की मदद से बनाया हुआ एक पैटर्न दिखाया गया है। इस चित्र में सबसे ऊपर तीन सितारे हैं, उसके बाद एक सितारा और सबसे नीचे तीन सितारे हैं। सबसे ऊपर वाले सितारों में लिखी संख्याएं इस प्रकार हैं: दो, तीन, सात। बीच वाले सितारे की Sankhya चार और सबसे नीचे के सितारों की Sankhya एक, पांच, छह। दूसरे चित्र में नौ तारे दिखाए गए हैं। हर पंक्ति में तीन तीन तारे हैं। अब तुम एक से नौ तक की संख्याओं को इन तारों में भरो। नियम यह है कि हर लाइन में संख्याओं का जोड़ पंद्रह आए। जादुई Tikon. अंकों के इस पैटर्न को देखो। नियम, Tikon की हर एक लाइन की संख्याओं का जोड़ नौ है। पहले गोले में तीन जमा दूसरे गोले में चार जमा तीसरे गोले में दो Barabar नौ। अब यह भी देखो कि Tikon की बाकी दो लाइनों का जोड़ भी नौ होता है या नहीं। यहां पर एक चित्र में त्रिभुज दिखाया गया है जिसमें छह गोले बनाए गए हैं। इन गोलों में एक से छह तक की संख्याएं लिखी हैं जो इस प्रकार हैं: ऊपर से नीचे बाईं तरफ तीन, चार और दो लिखा है। नीचे से दाईं तरफ दो, छह और एक लिखा है और दाईं से ऊपर की तरफ गोले में एक, पाँच, तीन लिखा है। पृष्ठ 112। एक से छह तक की संख्याओं का प्रयोग करते हुए अपना जादुई Tikon बनाओ। नियम, हर एक लाइन की संख्याओं का जोड़ दस आना चाहिए। अब तुम एक से छह तक की संख्याओं को इन तारों में इस प्रकार भरना है कि प्रत्येक लाइन का जोड़ दस आए। यहां पर एक और त्रिभुज बना है जिसमें छह तारे हैं। संख्याओं की मीनार। संख्याओं को मीनार की तरह लगाया जा सकता है। इस संख्या पैटर्न को समझने के लिए नीचे से शुरू करो। यहां पर संख्याओं का एक मीनार दिखाया गया है जिसमें सबसे ऊपर एक वर्ग है, उसके नीचे दो वर्ग और सबसे नीचे तीन वर्ग बनाए गए हैं। सबसे ऊपर वाले वर्ग में लिखा है अस्सी, उसके नीचे लिखा है तीस और पचास और सबसे नीचे लिखा है दस, बीस और तीस। क्या तुम्हें यहां कोई नियम दिखाई दे रहा है? नियम, नीचे की दो संख्याओं को जोड़कर ऊपर की संख्या बनती है। इस पृष्ठ के अंतिम भाग में संख्याओं के दो मीनार दिए गए हैं जिनमें एक तरह की ही संख्याएं लिखी हैं। जैसे पहली मीनार में अस्सी, तीस और दस संख्याएं नीले वर्ग में दर्शाई गई हैं और पचास, बीस और तीस संख्याओं को लाल वर्ग में दिखाया गया है। संख्याओं की दूसरी मीनार में सबसे ऊपर लाल वाले वर्ग में अस्सी, उसके नीचे लाल वाले दो वर्गों में तीस और पचास और सबसे नीचे नीले वाले तीन वर्गों में दस, बीस और तीस लिखा है। संख्याओं की दूसरी मीनार में अस्सी, तीस और पचास को लाल वर्ग में और दस, बीस और तीस संख्याओं को नीले वर्ग में दर्शाया गया है। पहली संख्याओं के मीनार के नीचे लिखा है बीस जमा तीस Barabar पचास और दूसरी संख्याओं के मीनार के सामने लिखा है तीस जमा पचास Barabar अस्सी। पृष्ठ एक सौ तेरह। इसी नियम को मानते हुए नीचे दिए संख्या मीनारों को पूरा करो। यहां पर संख्याओं की दो मीनारें दिखाई गई हैं। पहली संख्या मीनार में दस गोले हैं, पांच गोले खाली हैं और पांच गोलों में संख्याएं लिखी हैं। पहली संख्या मीनार में सबसे नीचे वाली पंक्ति में पांच, दस, पंद्रह और बीस लिखा है और उससे ऊपर वाली पंक्ति में दस और पंद्रह के ऊपर पच्चीस और उसके अगल-बगल वाले दो गोले खाली हैं।
उसके ऊपर दो गोले खाली और सबसे ऊपर वाला एक गोला खाली है। अब आपको पिछले पृष्ठ के नियम को देखते हुए इन खाली गोलों में सही Sankhya भरनी है। दूसरी Sankhya मीनार में पंद्रह ईंटें दर्शाई गई हैं। इन्हें पाँच पंक्तियों में दिखाया गया है। सबसे नीचे वाली पंक्ति में पाँच ईंटें हैं, जिन पर Ank लिखे हैं एक, दो, तीन, चार और पाँच। इसके ऊपर की चार ईंटें खाली हैं, उसके ऊपर की तीन ईंटें खाली हैं, उसके ऊपर की दो और सबसे ऊपर की एक ईंट खाली है। अब आपको इसी नियम को देखकर खाली ईंटों पर सही Sankhya लिखनी है। Barabar जोड़ का नियम। कुछ दोस्त Sankhya कार्डों के साथ खेल रहे हैं। देखो वो संख्याओं को कैसे जोड़ रहे हैं। यहाँ पर एक चित्र में छह बच्चे दिखाए गए हैं, जिनके हाथ में एक कागज है और उन पर संख्याएँ लिखी हुई हैं। ये संख्याएँ इस प्रकार हैं। बाएँ से पहला ग्यारह, उसके बाद दाहिनी ओर बारह, फिर तेरह, फिर चौदह, फिर पंद्रह और फिर सोलह। और दाएँ से पहला सोलह, फिर बाईं तरफ पंद्रह, फिर चौदह, फिर तेरह, फिर बारह और फिर ग्यारह। क्या तुम वो नियम ढूंढ सकते हो जिससे हर बार संख्याओं का जोड़ बराबर आ रहा है? नियम, संख्याओं का जोड़ बराबर आएगा अगर हम इन संख्याओं को जोड़ें। बाएँ से पहली और दाएँ से पहली, बाएँ से दूसरी और दाएँ से दूसरी, बाएँ से तीसरी और दाएँ से तीसरी। यहाँ पर एक चित्र है जिसमें तीन पंक्तियों में संख्याएँ दिखाई गई हैं, जो इस प्रकार है। पहली पंक्ति की संख्याएँ ग्यारह जमा सोलह बराबर सत्ताईस। दूसरी पंक्ति की संख्याएँ बारह जमा पंद्रह बराबर सत्ताईस और तीसरी पंक्ति की संख्याएँ तेरह जमा चौदह बराबर सत्ताईस। यहाँ पर एक और चित्र है जिसमें चार खाने दिखाए गए हैं और उसके नीचे दूसरे चित्र में दो पंक्तियों में खाली स्थान दर्शाए गए हैं। दूसरा चित्र इस तरह से है। पहली पंक्ति रिक्त स्थान जमा रिक्त स्थान बराबर रिक्त स्थान। दूसरी पंक्ति रिक्त स्थान जमा रिक्त स्थान बराबर रिक्त स्थान। अब तुम कोई भी Sankhya लिखो और फिर उससे अगली तीन संख्याएँ लिखो। इसी नियम को मानते हुए एक पैटर्न बनाओ।
पृष्ठ 114 जोड़ के पैटर्न। यहां पर तीन पंक्तियों में संख्याओं का जोड़ लिखा है। आओ इन्हें पढ़ते हैं। पहली पंक्ति, एक जमा दो जमा तीन बराबर छह। दूसरी पंक्ति, दो जमा तीन जमा चार बराबर नौ। तीसरी पंक्ति, तीन जमा चार जमा पांच बराबर बारह। यहां पर पान के आकारों में कुछ संख्याएं लिखी हैं और साथ ही एक लड़की का चित्र है जो कह रही है, ओह, हर जोड़ पिछले जोड़ से तीन Zyada है। और ये जोड़ इस तरह से हैं। पहली पंक्ति का जोड़ छह, दूसरी पंक्ति का जोड़ नौ और तीसरी पंक्ति का जोड़ बारह, यानी छह जमा तीन बराबर नौ जमा तीन बराबर बारह। दूसरे चित्र में पत्तेनुमा आकार में कुछ संख्याएं लिखी हैं। ये संख्याएं तीन पंक्ति में हैं। आइए अब इन्हें पढ़ते हैं। पहली पंक्ति की संख्याएं एक जमा दो जमा तीन जमा चार बराबर दस। दूसरी पंक्ति दो जमा तीन जमा चार जमा पांच बराबर चौदह। और तीसरी पंक्ति तीन जमा चार जमा पांच जमा छह बराबर अट्ठारह। और साथ ही एक बच्चे का चित्र बना है जो कह रहा है, यहां हर जोड़ पिछले जोड़ से चार Zyada है। ये जोड़ इस प्रकार Zyada है। पहली पंक्ति का जोड़ दस, दूसरी पंक्ति का जोड़ चौदह और तीसरी पंक्ति का जोड़ अट्ठारह, यानी दस जमा चार चौदह, चौदह जमा चार अट्ठारह। अब तुम पांच संख्याओं के साथ पैटर्न बनाने की कोशिश करो। यहां पर आयताकार खाली चित्र बने हैं। आयताकार चित्रों की पांच पंक्तियां हैं। अब हम इन्हें पढ़ते हैं और आपको यहां पर खाली स्थानों में पांच संख्याओं के साथ पैटर्न बनाना है। पहली पंक्ति, रिक्त स्थान जमा रिक्त स्थान जमा रिक्त स्थान जमा रिक्त स्थान जमा रिक्त स्थान बराबर रिक्त स्थान। दूसरी पंक्ति, रिक्त स्थान जमा रिक्त स्थान जमा रिक्त स्थान जमा रिक्त स्थान जमा रिक्त स्थान बराबर रिक्त स्थान। तीसरी पंक्ति, रिक्त स्थान जमा रिक्त स्थान जमा रिक्त स्थान जमा रिक्त स्थान जमा रिक्त स्थान बराबर रिक्त स्थान। चौथी पंक्ति, रिक्त स्थान जमा रिक्त स्थान जमा रिक्त स्थान जमा रिक्त स्थान जमा रिक्त स्थान बराबर रिक्त स्थान।
और पांचवी पंक्ति, रिक्त स्थान जमा, रिक्त स्थान जमा, रिक्त स्थान जमा, रिक्त स्थान जमा, रिक्त स्थान बराबर रिक्त स्थान। क्या हर बार हर जोड़ पिछले जोड़ से पाँच Zyada है? पृष्ठ 115। गुप्त संदेश। यहाँ पर एक लड़की और एक लड़के का चित्र बना है। लड़की कहती है, तुम क्या कर रहे हो? लड़का बोला, मेरे दोस्त ने जो पत्र मुझे दिया है उसे पढ़ने की कोशिश कर रहा हूँ, पर मुझे तो समझ नहीं आ रहा। अच्छा, मुझे देखने दो। हैं, ये तो कोई गुप्त संदेश लग रहा है। यहाँ पर दो बच्चों के चित्र हैं, जिनमें से एक लड़का और एक लड़की है। इन दोनों ने अपने हाथ में एक कागज पकड़ रखा है जिस पर कुछ Ank लिखे हैं। पहली पंक्ति में लिखे हुए Ank हैं सात, पंद्रह, पंद्रह, चार और दूसरी पंक्ति के Ank हैं चौदह, नौ, सात, आठ और बीस। यामिनी ने नियम समझाया। अक्षरों के लिए संख्याओं का प्रयोग किया गया है, जैसे J बराबर दस है, P बराबर सोलह है, अतः J U M P हो जाएगा दस, इक्कीस, तेरह और सोलह। इस सूची को अक्षरों और संख्याओं की मदद से पूरी करो। यहाँ पर एक चित्र में दो पंक्तियों में एक सूची है। पहली पंक्ति में अंग्रेजी वर्णमाला के अक्षर लिखे हैं जो इस प्रकार हैं: ए, बी, सी, डी और ई। और दूसरी पंक्ति में कुछ संख्याएँ लिखी हैं जो इस तरह हैं: एक, दो, तीन, चार और पाँच। अब तुम अक्षरों और संख्याओं की मदद से इस सूची को पूरा करो। टीनू अपने दोस्त को गुड मॉर्निंग लिखकर देना चाहती है। इस नियम को मानते हुए उसे क्या लिखना होगा? रिक्त स्थान। इस खाली जगह में तुम अंग्रेजी अक्षरों को देखकर सही संख्याएँ लिखो। अगर हम नियम को बदल दें और बी के स्थान पर एक लिख दें, डी के स्थान पर तीन लिख दें और इस तरह लिखते जाएँ तो हम let us dance कैसे लिखेंगे? यहाँ पर एक गोलानुमा चित्र में खाली स्थान भरा है। वहाँ पर तुम इसी नियम को देखकर अक्षर लिखो। शिक्षकों के लिए निर्देश। गुप्त संदेशों का कोडिंग और डीकोडिंग करना पैटर्न पहचानने का हिस्सा है। गणितीय चिंतन के लिए नियम की पहचान करना जरूरी है। 116।
कुछ और गुप्त संदेश। यहाँ पर तीन बच्चों के चित्र हैं। दो बच्चों के हाथ में दो दो कागज़ हैं। इन कागजों पर अंग्रेज़ी वर्णमाला के कुछ अक्षर लिखे हुए हैं। लड़के के दोनों कागजों में इस तरह से लिखा है। पहला कागज़, अंग्रेज़ी वर्णमाला के अक्षर I, F, M M, P, विस्मयबोधक चिन्ह। दूसरी पंक्ति, I, P, X, B, S, F. तीसरी पंक्ति, जेड, पी, वी, प्रश्नवाचक चिन्ह। लड़की के हाथ का दूसरा कागज़ और अक्षर हैं पहली पंक्ति एक्स जे एम एम, दूसरी पंक्ति Z P V Q M B Z और तीसरी पंक्ति X J U I N F प्रश्नवाचक चिन्ह। लड़के के हाथ के दोनों कागजों में इस प्रकार लिखा है। पहला कागज़, पहली पंक्ति के अक्षर जी जे ओ एफ़ कॉमा, दूसरी पंक्ति U I B O L, तीसरी पंक्ति Z P V full stop. दूसरा कागज़, अक्षर हैं जेड एफ़ टी विस्मयबोधक चिन्ह। यहीं पर एक दूसरी लड़की लड़के के बगल में खड़ी हुई कुछ सोचती हुई दिखाई गई है। शबलू और जग्गू एक खेल खेल रहे हैं। वो कुछ गुप्त संदेश लिख रहे हैं, पर काहुली उनको समझ नहीं पा रही है, इसलिए जग्गू ने नियम समझाया। जग्गू, देखो, हमने हर एक अक्षर को उसके अगले अक्षर से बदल दिया है, इसलिए एफ़ के स्थान पर जी, एन की जगह पर ओ लिख रहे हैं, इसलिए Y E S yes Z F T बन गया है। काहुली, ओह, अब समझ में आया। काहुली, अब तुम बता सकते हो कि मैंने क्या लिखा है? यहाँ पर काहुली द्वारा लिखे गए अक्षर इस तरह से हैं। X F B S F G S J F O E T. Kahuli का गुप्त संदेश क्या था? रिक्त स्थान। शबलू और जग्गू ने क्या लिखा था? रिक्त स्थान। इसी नियम को अपनाते हुए meet me on the moon लिखने की कोशिश करो। तुम अपने नियम बना सकते हो और अपने दोस्तों से ये गुप्त संदेश समझने को कह सकते हो। पृष्ठ 117।
उल्टा पुल्टा। अनीशा खेल खेल रही है। वो अपने दोस्तों को दिखा रही है कि वो अपने सिर पर खड़ी हो सकती है। यहां पर अनीशा के दो चित्र बने हैं। पहले चित्र में अनीशा ने अपने दोनों हाथ ऊपर उठा रखे हैं और अपने दोनों पैरों को खोल रखा है। दूसरे चित्र में अनीशा उल्टी हाथ के बल खड़ी हुई दिखाई गई है और उसके दोनों पैर ऊपर की तरफ हैं। अब अनीशा इस कार्ड से खेल रही है। यह कार्ड उल्टा होकर कैसा दिखेगा? यहां बनाओ। यहां पर दो कार्डों के चित्र हैं। पहला कार्ड भरा हुआ है और दूसरा कार्ड खाली है। पहले कार्ड में सबसे ऊपर सात लिखा है और उसके साथ पान का छोटा चित्र बना है। सबसे नीचे सात उल्टा लिखा हुआ है और साथ ही पान का उल्टा छोटा चित्र बना है। इसके अलावा पान के सात चित्र और बने हैं और ये चित्र तीन पंक्तियों में इस प्रकार बने हैं। पहली पंक्ति तीन बड़े चित्र, दूसरी पंक्ति एक बड़ा चित्र और तीसरी पंक्ति तीन बड़े चित्र। दूसरा कार्ड खाली है। अब आपको इसी कार्ड को इस तरह बनाना है कि यह उल्टा होकर कैसे दिखेगा। फर्श के पैटर्न। फर्श के पैटर्न। क्या तुमने कभी ऐसा फर्श देखा है जिसमें ऐसी टाइल्स लगी हुई हों? यहां पर फर्श के दो चित्र हैं। इनमें टाइलों के दो अलग-अलग पैटर्न बने हैं। पहले फर्श के चित्र में गोलाईनुमा पैटर्न बने हैं और दूसरे चित्र में उल्टा वी वाला पैटर्न बना है। इन टाइल्स को फर्श पर कुछ इस तरह लगाया जाता है कि ये पूरी तरह से फर्श पर फैल जाएं और बीच में खाली जगह भी ना बचे। पृष्ठ 118। क। अब तुम इस फर्श को दी गई टाइल्स से भरो। यहां पर एक चित्र में चार टाइल्स को दिखाया गया है जो तिकोने आकार की हैं। इन चार टाइलों में पहली और तीसरी Tile संतरी और दूसरी और चौथी Tile बैंगनी है। अब तुम दिए गए खाली स्थानों में बिंदुओं की सहायता से इसी पैटर्न को ध्यान में रखकर बाकी टाइलें बनाओ। ख। क्या तुम एक वृत्त के आकार की Tile से फर्श ढक सकते हो? इस हरी Tile के प्रयोग से फर्श को बिना जगह छोड़े भरने की कोशिश करो। क्या तुम कर पाए? अपने दोस्तों से चर्चा करो। यहां पर एक चित्र बना है। इस चित्र में एक हरा गोला बनाया गया है। अब तुम दिए गए खाली स्थानों में बिंदुओं की सहायता से इसी पैटर्न को ध्यान में रखकर बाकी टाइलें बनाओ। ग। नीचे बने Tile के पैटर्न को पूरा करो। इस चित्र में आयताकार कुछ खाने बने हैं जिन्हें नीले रंग से रंगा गया है और इनके बीच में लाल रंग से एक तारा बना हुआ है। अब आपको टाइलों के इस पैटर्न को बिंदुओं की मदद से आगे बढ़ाना है और पूरा करना है।
पृष्ठ 119। घ, रमैया ने अपने Block की मदद से एक दीवार बनाई है। क्या तुम उसके लिए इस दीवार को पूरा कर सकते हो? यहां पर एक दीवार का चित्र है जिसकी चार पंक्तियां हैं। हर पंक्ति में दस ईंटें हैं। ये ईंटें अलग-अलग पैटर्न में रंगी दिखाई गई हैं। दीवार की पहली पंक्ति इस प्रकार है। पहली ईंट संतरी, दूसरी ईंट नीली, रेखाएं तिरछी, तीसरी ईंट बैंगनी, इस पर कुछ बिंदु बने हैं, चौथी ईंट संतरी, पांचवी ईंट नीली, तिरछी रेखाएं और छठी ईंट बैंगनी, इस पर बिंदु बने हैं। अब तुम बाकी चार खानों में इसी पैटर्न की मदद से ईंटें बनाओ। दीवार की दूसरी पंक्ति, पहली ईंट नीली, तिरछी रेखाएं, दूसरी पंक्ति बैंगनी, कुछ बिंदु, तीसरी ईंट संतरी, चौथी ईंट नीली, तिरछी रेखाएं, पांचवी ईंट बैंगनी, कुछ बिंदु और छठी ईंट संतरी। अब तुम बाकी चार ईंटों को इसी पैटर्न से आगे बढ़ाओ। दीवार की तीसरी पंक्ति इस प्रकार है। पहली ईंट संतरी, दूसरी ईंट नीली, तिरछी रेखाएं, तीसरी ईंट बैंगनी, कुछ बिंदु, चौथी ईंट संतरी, पांचवी ईंट नीली, तिरछी रेखाएं और छठी ईंट बैंगनी, कुछ बिंदु। अब तुम बाकी की चार ईंटों को इसी पैटर्न की मदद से आगे बढ़ाओ और दीवार की अंतिम पंक्ति इस प्रकार है। पहली ईंट नीली, तिरछी रेखाएं, दूसरी ईंट बैंगनी, कुछ बिंदु, तीसरी ईंट संतरी, चौथी ईंट नीली, तिरछी रेखाएं, पांचवी ईंट बैंगनी, कुछ बिंदु और छठी ईंट संतरी। अब तुम बाकी की चार ईंटों को इसी पैटर्न की मदद से आगे बढ़ाओ। ण, रेणु ने इस दीवार पर रंग करना शुरू किया है। अब तुम उसकी इस काम में मदद करो। पृष्ठ के अंतिम हिस्से में एक चित्र बना है जिस पर पांच पंक्तियों में कुछ लाइनें हैं और इनमें अलग-अलग रंगों से कुछ चित्र बने हैं। पहली पंक्ति के रंग इस प्रकार हैं। पहले हरा, फिर पीला, फिर पीला, फिर लाल, फिर हरा, फिर पीला, फिर पीला, फिर लाल, फिर हरा, फिर पीला, फिर पीला, फिर लाल। और उसके बाद खाली स्थान दिए गए हैं और उसके बाद के खाली स्थानों में तुम इसी पैटर्न को ध्यान में रखकर रंग भरो।
दूसरी पंक्ति के रंग इस प्रकार हैं। पीला, फिर लाल, फिर हरा, फिर पीला फिर पीला, फिर लाल, फिर हरा, फिर पीला फिर पीला, फिर लाल और इसके बाद खाली स्थान दिए गए हैं। अब तुम बाकी के स्थानों में इसी पैटर्न को ध्यान में रखकर रंग भरो। तीसरी पंक्ति, रंग हरा, फिर पीला फिर पीला, फिर लाल, फिर हरा, फिर पीला। अब तुम बाकी के स्थानों में इसी पैटर्न की मदद से रंग भरो। चौथी पंक्ति, पहला रंग पीला, फिर लाल, फिर हरा, फिर पीला और इसके बाद के खाली स्थानों में इसी पैटर्न की मदद से तुम रंगों को स्वयं भरो। पांचवीं पंक्ति के रंग, पहले हरा, फिर पीला। अब तुम दिए गए खाली स्थानों में इसी पैटर्न को ध्यान में रखकर खुद रंग भरो। और इसी के साथ दसवां पाठ पैटर्न अब यहीं समाप्त होता है। इसी के साथ चौथा पाठ टिक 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 अब यहीं समाप्त होता है। स्वर प्रवीण शर्मा, तकनीकी समन्वयक बटिलेंग लिंगदोह, ध्वनियांकन विकास सांगवान, निर्माण सहयोग रुचि शर्मा, निर्देशन और निर्माण विमलेश चौधरी तथा प्रस्तुति C I E T N C E R T New Delhi, Bharat.